नमस्ते, टेस्टी ख्याना बनाना में मैं बनना आप सबका अर्थिक सौगत करती हूँ आज मैं आप लोगों के साथ पनीर फ्राइ बनाने की रिस्पिशर करने जा रही हूँ पांच बिनट के अंदर आप इसको बना करके इंजॉय कर सकते हैं बेसिक मसाले के साथ एक्तम स्वाधिस्ट प्रोटीन से भरा हुआ अगर मैं आप डाइट वगरा कर रहे हैं उसमें आप इसको तो लही सकते हो क्योंकि डाइट जब करते हैं तो प्रोटीन क्या वाशकता बहुत ज़्यादा पढ़ती है इसे भी पढ़ती है ऐसी बात नहीं है लेकिन यह स्टार्टर के रूप में ले सकते हो जब भूख लगे कुछ हल्दी खाने का अब मन करें इसको बना करके आप इंजॉय कर सकते हो चलम शुरू करते बनाना यहां पर हमें ले लेना है पनीर पनीर कितना क्वांटिटी में बनाना है आपके ओपर डिपेंड करता है मैंने अराउंड दो कप ले लिया हूम मेड पनीर एक तम फ्रेश है तभी इसके पीसे थोड़े से रफ दिख रहे होंगे इसमें मसाला में हमें क्या डालना है वनफोर टीस्पून भुना हूँअचा घेव पउर्डर ले लिया है मसाला इसमें नाम मातृर का डालेंगे वनफोर टीस्पून हल्दी पउर्डर यहां पे हम 1.4 टेस्पून लाल मिर्च का पाउडर मतलब देगी मिर्च डाल रहे हैं यह जिसको क्या बोलते हैं कश्मीरी लाल मिर्च उसको डाल दिया और सेम कॉंटरेटी में 1.4 टेस्पून रेट चिली पाउडर स्पाइसी आपके उपड़ी पिंट करता है 1.5 जितना धनिया का पाउडर और 1.4 टेस्पून गरम मसाला नमक स्वाद की अनुसाल देन इसमें मैं डाल रही हूं चाट मसाला 1.4 टेस्पून यह ऑप्शनल है क्योंकि निमू का रसम डालेंगे इसमें तो आप नमक थोड़ा सा और डाल दिया तो आप सिर्फ निमू का र अराउन 1 टेबल स्पून हम डाल देंगे निमू का रस सब कुछ डालने के बाद एकदम हलकी हाथ से हमें इसको मैरिनेट कर लेना है जैसे कि हूम मेट पनीर है तो थोड़ा ज्यादा सॉफ्ट होता है तो जल्दी तोटने लगता है एकदम हलकी हाथ से हम इसको मिक्स कर ले जितना मैरिनेट करके रखने के बाद आता है हलके हां से हमने मिक्स कर दिया मैं इसको 15 मिनट के लिए रख देती हूं कवर करके पनीर एकदम बढ़िया मैरिनेट हो गया है यहां पर मैंने रख दिया है नॉन स्टिक का पैन इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून घी घी बट है हमारा अब थोड़ी थोड़ी देर के बाद हम इसको उल्टेंगे पल्टेंगे अब हम इसको धीरे से पलट लेते हैं सब एक-एक करके और इसी तरह से उलट पलटके ना एकदम बढ़िया सुना रहा होने तक एकदम त्विस्पी होने तक हम क्राई कर लेंगे अब Chubei थोड़ा ध्यान देन डेना मैनेज करना उसको अजट करना पड़ता है कभी मेडियों फ्लेम पे कभी मेडियुम容易Mate यस तरह से आप इसको फ्राइक ना पनीर एकदम बढ़िया फ्राई होकर के रेडी हो गया है फ्लेम को हम बंद कर देंगे इसको हम दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं यहां पर इदम घरम गरम स्टार्टर पनीर फ्राई बन करके रेडी हो गया है पूरा प्रोटीन से भरा हुआ इतना है इसी इसको बनाना इस तरह से आप लोग भी बना करके जॉए कर सकते हैं इस रेस्पी को तुरंत बनाओगे तुरंत यह चेक्ट हो जाएगा एक भी पीस पुब्ही नहीं मिलेगा जरह बनाना ज्यादा कॉंटरटी में बना रहा है रेस्पी कैसी लगी प्लीज कॉंपन सेक्टे में लिखे मुझे जरूर बताना मेरे स्टीप को मेरे इस वीडियो जादा ज्यादा शेयर लाहीं चैनल पर प्लीज सब्स्क्राइब जरूर कर दें thank you, bye